Hello everyone, welcome to commerce spirit the CS. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं माइनर सब्जेक्ट FMB 100 यानी कि Cultural activities को। और इसका सिलेबस मुझे नहीं मिल रहा था, कई लोगों ने कमेंट किया हुआ था, मैंने उस पर रिप्लाई भी किया था कि अगर आपके पास सिलेबस है तो उसको टेलीग्राम पे शेयर कर दीजिए, बट किसी ने नहीं शेयर किया है। तो इससे मिलता जुलता जो भी मुझे कंटेंट मिल सका है मैं उन सबको इकट्ठा की हूँ और उससे वीडियो बना रही हूँ। आई होप ये आपके एग्ज़ाम में हेल्प करे। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट वर्ड आता है संस्कृति। जैसे culture है, Cultural activities हैं, तो आखिर में culture से ही वो ऊपर आया है, तो इसलिए सबसे पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं, ये समझ लेते हैं कि संस्कृति क्या होता है। और 15 मार्क्स, मार्क्स का आपका एग्ज़ाम है, तो पूरी कोशिश मेरी रहेगी कि उस 15 मार्क्स के क्वेश्चन में आपके सामने कुछ ऐसे क्वेश्चंस रहें जो इससे, इस वीडियो से हो सकें। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं हम लोग culture से, संस्कृति से। संस्कृति किसी समाज में गहराई तक व्याप्त गुणों के समग्र स्वरूप का नाम है, जो उस समाज के सोचने, विचारने, कार्य करने के स्वरूप का के अंतर्निहित होता है। यानी कि जो हमारा culture है वो क्या होता है, कोई भी सोसाइटी है उसमें जो गुण हैं, जो उसके एट्रीब्यूट्स हैं, जो उसके फीचर्स हैं, उसको हम लोग कहते हैं उसका culture. उसमें क्या होता है, उस सोसाइटी के जो लोग होते हैं उनके विचार करना, उनका जो थॉट प्रोसेस होता है, चाहे उनके सोचने समझने की जो क्षमता होती है, उनके कार्य करने का जो तरीका होता है, वो उनके culture से आता है। डॉक्टर श्री प्रकाश बर्नवाल, राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रबुद्ध सोसाइटी का कहना है कि अंग्रेजी में संस्कृति के लिए culture शब्द का प्रयोग किया गया है, जो लैटिन भाषा के कल्ट या कल्टस से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है जोतना, विकास करना या परिष्कृत करना और पूजा करना। इसका मतलब क्या है कि कल्ट, कल्ट से हम लोग इस तरीके से रिलेट कर सकते हैं कि वो धीरे-धीरे डेवलप होता है और समाज में धीरे-धीरे विकसित होता है और उसके बाद उसको लोग अपना लेते हैं और उसकी पूजा करने लगते हैं। संस्कृति का शब्दार्थ है उत्तम या सुधरी हुई स्थिति। मनुष्य स्वभावतः प्रगतिशील प्राणी होता है। यह बुद्धि के प्रयोग से अपने चारों ओर प्राकृतिक परिस्थिति को निरंतर सुधारता रहता है और उन्नत होता रहता है। ऐसी प्रत्येक जीवन पद्धति, रीति रिवाज, रहन सहन, आचार विचार, नवीन अनुसंधान और आविष्कार, जिससे मनुष्य पशुओं और जंगलियों के दर्जे से ऊंचा उठता है तथा सभ्य बनता है। यानी कि culture का मतलब क्या है कि जो हम लोग डेवलपमेंट अपना करते हैं, जो हम लोग अपना थॉट रखते हैं, जिस तरीके से हम लोग व्यवहार करते हैं, जिससे क्या होता है जो हम लोग अपना स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ धीरे धीरे इंक्रीज़ करते हैं, ताकि अब मनुष्य भी क्या है, एक तरीके का जानवर ही है, बस ये बोला जाता है कि मनुष्य के पास दिमाग है। तो जैसे जानवर बिहेव करते हैं, अगर हमारे पास culture ना रहे, हमारे पास सभ्यता ना रहे, तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे जानवर बिहेव करते हैं वैसे ही करेंगे। तो संस्कृति हमें बताती है कि किस तरीके से हम जानवरों से थोड़ा सा अलग हो सकते हैं, जो जंगली जानवर होते हैं जिस तरीके से बिहेव करते हैं उनसे हम थोड़ा सा ऊपर उठ सकते हैं और सभ्य बन सकते हैं। आई होप आपको समझ में आ रहा हो। नेक्स्ट है इसमें, एक मिनट, सभ्यता संस्कृति का अंग है। सभ्यता सिविलाइजेशन से मनुष्य के भौतिक क्षेत्र की प्रगति सूचित होती है, जबकि संस्कृति से मानसिक क्षेत्र की प्रगति सूचित होती है। मनुष्य केवल भौतिक परिस्थितियों से सुधार करके संतुष्ट नहीं हो जाता है, वह भोजन से नहीं जीता, शरीर के साथ मन और आत्मा से भी जीता है। अब इन सब लाइन का मतलब क्या है कि जैसे जो सभ्यता होती है, आप बहुत लोग सुनते होंगे कि बहुत सभ्य इंसान है, बहुत अच्छे से बिहेव करता है, यानी कि क्या है, बहुत सभ्य दिख रहा है। उसका मतलब क्या है कि वो दिखने में अच्छा है, उसने सूट बूट पहना हुआ है, लोगों से बहुत अच्छा बिहेव करता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, सिविलाइजेशन कहते हैं। वो पर्सन किसी सभा में बैठने के योग्य है। और संस्कृति का मतलब क्या होता है कि हम अपने विचारों से सभ्य हैं। आई होप आपको ये समझ में आया हो कि कोई भी मनुष्य भोज, भोजन से नहीं जी सकता, यानी कि सिर्फ सभ्य होने से ही नहीं जी सकता है, बल्कि शरीर के साथ मन और आत्मा भी होनी चाहिए, तभी वो अच्छे से जी सकता है, यानी कि सभ्यता के साथ उसके साथ संस्कृति भी होनी चाहिए। ये सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो आप अपने एग्जाम में इंक्लूड कर सकते हैं कॉपी को अच्छा बनाने के लिए, या जब पॉइंट्स नहीं दिमाग में आते हैं तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। फिफ्टीन मार्क्स का एग्जाम है तो बहुत बर्डन लेने की ज़रूरत नहीं है। संस्कृति की अवधारणा। संस्कृति जीवन की विधि है, जो भोजन हम खाते हैं, जो कपड़ा हम पहनते हैं, जो भाषा हम बोलते हैं और जिस भगवान की पूजा करते हैं, ये सभी सभ्यता कहलाते हैं। इनसे संस्कृति भी सूचित होती है। सरल शब्दों में हम कह सकते हैं संस्कृति उन विधि का प्रतीक है जिसके आधार पर हम सोचते हैं और कार्य करते हैं। इसमें अमूर्त, अमूर्त मतलब होता है इंटेंजिबल, अभौतिक, यानी कि जो चीज़ें दिख नहीं सकती हैं। भाव और विचार भी सम्मिलित हैं जो हम, जो हमने एक परिवार और समाज के सदस्य होने के नाते उत्तराधिकारी के रूप में प्राप्त किया है। जो संस्कृति हमारी है वो एक प्रकार की क्या है, एक प्रोसेस है, एक मेथड है जो हमें बताता है कि हम किस, एक बेस कह सकते हैं आप कि वो क्या है, एक आधार है जिसके आधार पर हम लोग कार्य करते हैं, जिसके आधार पर हम लोग सोचते हैं, विचारते हैं और जीवन में तरक्की करते हैं। संस्कृति में रीति रिवाज, परंपराएं, पर्व, जीने का तरीका और जीवन के विभिन्न पक्षों पर विशेष व्यक्ति विशेष का अपना दृष्टिकोण भी सम्मिलित होता है। संस्कृति एक समाज से दूसरे समाज तथा एक देश से दूसरे देश में बदलती रहती है। इसका विकास एक सामाजिक अथवा राष्ट्रीय संबंध में होने वाली ऐतिहासिक एवं ज्ञान संबंधी प्रक्रिया व प्रगति का आधारित आधारित होता है। उदाहरण के लिए हम कह सकते हैं, हमें, हमारे अभिवादन की विधियों में अंतर होता है। जो संस्कृति होता है वो एक समाज से दूसरे समाज डिफरेंट होता है, एक देश से दूसरे देश में डिफरेंट होता है। जैसे हम लोग नमस्ते कहते हैं, प्रणाम कहते हैं, वैसे ही अंग्रेज कैसे कहते हैं, गुड मॉर्निंग कहते हैं, गुड इवनिंग कहते हैं, हेलो कहते हैं। तो हमारे जो पहनने का तरीका है, इंडियन culture में साड़ी है, सूट है, धोती कुर्ता है, और ऐसे वेस्टर्न में क्या है, जीन्स पैंट है, इस टाइप की चीज़ें हैं। खानों की, खाने की आदतों में भी चेंजेस हैं। तो संस्कृति हमारी हमारे समाज के हिसाब से चेंज होती रहती है। संस्कृति और सभ्यता।
संस्कृति और सभ्यता दोनों शब्द प्रायः पर्याय के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं, फिर भी इन दोनों में कुछ अंतर है, कुछ भिन्नताएँ हैं। संस्कृति का संबंध व्यक्ति और समाज के निहित संस्कारों से होता है, उसका निवास उसके मानस में होता है। दूसरी ओर सभ्यता का क्षेत्र व्यक्तित्व और समाज के बाह्य स्वरूप में होता है। जो संस्कृति होती है वो हमारे अंतर्मन से संबंधित होती है, वहीं पर सभ्यता किससे संबंधित होता है, जो समाज का बाहरी रूप है उससे संबंधित है। सभ्य का शाब्दिक अर्थ है जो सभा में सम्मिलित होने योग्य हो, ऐसा पर्सन जो सभा में बैठ सकता है, जो वहाँ पर जा सकता है। इसलिए सभ्यता ऐसे सभ्य व्यक्ति और समाज के सामूहिक स्वरूप का आकार देती है। सभ्यता का अर्थ है जीने के बेहतर तरीके और कभी-कभी अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अपने सक्षम सॉरी समक्ष प्रकृति का को भी झुका देना। इसके अंतर्गत समाज को राजनैतिक रूप से सुपरिभाषित वर्गों में संगठित करना भी सम्मिलित है, जो भोजन, वस्त्र, संप्रेषण आदि के विषय में जीवन स्तर को सुधारने का प्रयत्न करते हैं। जो संस्कृति होती है वो हमारे अंतर्मन से संबंधित है और जो सभ्यता है वो हमारे एक्सटर्नल फैक्टर से संबंधित है, हमारे एक्सटर्नल जो इन्वायरमेंट है उससे संबंधित है। संस्कृति में हम लोग क्या करते हैं, अपना व्यवहार बदलते हैं, अपने आप को परिवर्तित करते हैं। वहीं पर सभ्यता किस पे फोकस करती है, हम अपने आप को सभ्य दिखाने की तरफ जाते हैं। कोई व्यक्ति अगर मान लेते हैं कि ऐसा व्यक्ति है जिसने बहुत अच्छे से कपड़े नहीं पहने हुए हैं, तो वो क्या है, सभ्य नहीं माना जाएगा, वो असभ्य है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो असंस्कृतिक भी हो। हो सकता है कि उसका व्यवहार बहुत अच्छा हो, हो सकता है उसके culture बहुत अच्छे हों, हो सकता है कि वो लोगों के बहुत अधिक रिस्पेक्ट करता हो, तो यानी कि वो सांस्कृतिक है। दूसरी तरफ क्या हो सकता है कि जो लोग बहुत जैसे टाई सूट लगाया हुआ है, ये लोग हैं, वो क्या कहे जाएंगे, सभ्य कहे जाएंगे, क्योंकि वो सभा में सम्मिलित होने के योग्य हैं। वो ज़रूरी नहीं है कि सांस्कृतिक भी हों। आई होप आपको स, ये समझ में आया हो कि सभ्यता और संस्कृति में क्या डिफरेंस है। जो संस्कृति, जो सभ्यता था वो एक्सटर्नल फैक्टर को दिखाता है, वहीं पर जो सांस्कृतिक है वो क्या करती है, आंतरिक अनुभूति से संबंधित होती है, जिसमें हमारे मन और हृदय की पवित्रता निहित होती है। इसमें कला, विज्ञान, संस्कृति और नृत्य और मानव जीवन की उच्चतर उपलब्धियों उपलब्धियां सम्मिलित हैं, जिसे सांस्कृतिक गतिविधियां भी कहते हैं, यानी कि Cultural activities भी कहते हैं। यही एग्जाम्पल है जो मैंने अभी दिया है कि एक व्यक्ति है जो निर्धन है, सस्ते वस्त्र पहनता है, तो उसे हम लोग असभ्य कह सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो असंस्कृतिक भी हो, वो सुसंस्कृत भी हो सकता है। दूसरी तरफ ऐसा व्यक्ति है जिसके पास बहुत पैसा है, वो सभ्य तो हो सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो सुसंस्कृतिक भी हो। संस्कृति की सामान्य विशेषताएं हैं।
संस्कृति सीखी जाती है और प्राप्त की जाती है। दूसरा पॉइंट है संस्कृति लोगों के समूह द्वारा बांटी जाती है। तीसरा पॉइंट है संस्कृति संचयी होती है, यानी कि कम्युलेटिव होती है। इसका मतलब क्या है कि जो संस्कृति है उसमें विभिन्न ज्ञान एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पे ट्रांसफ़र होता रहता है, हस्तांतरित होता जाता रहता है। नेक्स्ट पॉइंट है संस्कृति परिवर्तनशील है, यानी कि वो चेंज होती रहती है हर समय समय से। जैसे यहाँ पे सीखी जाती हैं कुछ चीज़ें, हम लोग एक जगह से सीखे, कुछ चीज़ें दूसरे जगह से सीखे, तो वो धीरे धीरे परिवर्तित होती रहती है। और साथ ही साथ वो क्या होती है, डायनेमिक होती है, यानी कि गतिशील होती है। जैसे जो ह्यूमन नेचर है वो भी बहुत डायनेमिक है, चेंज होता रहता है। वैसे ही जो संस्कृति है उसमें एक कड़ी दूसरी कड़ी जुड़ती जाती है, प्लस होती जाती है, कुछ ना कुछ नया चीज़ उसमें आता जाता है, तो वो गतिशील है, कभी ख़त्म नहीं होगी, धीरे धीरे परिवर्तित होती रहेगी। और लास्ट पॉइंट है संस्कृति भिन्न होती है, हर एक समाज का, हर एक परिवार का अपना अपना संस्कृति होता है। अब मानव जीवन में संस्कृति का क्या महत्व है? संस्कृति वह गुण है जो हमें मनुष्य बनाता है। अगर संस्कृति हमारे पास है तो हम लोग जैसे जंगली जानवर बिहेव करते हैं उससे हट करके हम मनुष्यों की तरह व्यवहार करेंगे। संस्कृति के बिना मनुष्य नहीं रहेंगे। संस्कृति परंपराओं से, विश्वासों से, जीवन की शैली से, आध्यात्मिक पक्ष से, भौतिक पक्ष से निरंतर जुड़ी होती है। यह हमें जीवन का अर्थ देती है, जीवन के जीने का तरीका बताती है। मानव ही संस्कृति का निर्माता होता है और साथ ही संस्कृति मानव को मानव बनाती है। जिस प्रकार हम लोग संस्कृति को बनाते हैं उसी प्रकार संस्कृति हमें मानव बनाती है। संस्कृति का एक मौलिक तत्व है धार्मिक विश्वास और प्रतीकात्मक अभिव्यक्ति। यह संस्कृति ही है जो सदैव हमें धर्म दर्शन के माध्यम से सत्य के निकट ले जाती है। संस्कृति के माध्यम से ही हम लोग सत्य की तरफ आकर्षित होते रहते हैं, उसकी तरफ आगे बढ़ते रहते हैं। ये हमारे जीवन में कलाओं के माध्यम से सौंदर्य प्रदान करती है और सौंदर्य अनुभूति पूर्वक मानव बनाती है। यह संस्कृति ही है जो हमें नैतिक मानव बनाती है और दूसरे मानवों के निकट संपर्क में लाती है। इसी से हम प्रेम, सहिष्णुता और शांति का पाठ पढ़ते हैं। आई होप आपको समझ में आ रहा हो। जो भी चीज़ें थी, जो जितना भी मुझे कंटेंट मिला है इससे रिलेटेड मैंने सारी चीज़ें डिस्कस कर दी हैं। और अगर कुछ डाउट होगा तो आप पूछ लीजिएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।